हमारा घर जब भी हरी मटर आए तो हम नित नई नई सब्जी बनावा। आज हम ढाबा स्टाइल और बहुत ही कम समय वाली हरी मटर और आलू की सब्जी बनाएंगा। तो वीडियो एंड तक देख जो और इतनी गजब की टेस्टी बनेगी तुम इसको पराठा पूरी कई का साथ भी खा जाओ। और कम समय में कम मसालों में बनने वाली झटपट से तैयार होने वाली ये आलू मटर सर्दी वाली। तो वीडियो एंड तक देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हमारी रसोई में हमने आधा किलो हरी मटर छील के रख ली, प्याज हरी मिर्ची भी रख ली साथ में काट करके और आलू भी। तो अब हमने गैस पे कढ़ाई रखी हूँ, मैं एक बड़ी चम्मच ऑयल गरम कर लियो, एक छोटी चम्मच से जीरो और एक छोटी चम्मच सरसों डाल के हमने इसको अच्छे से पका ली। ये अच्छे से पक जाए जिसका बाद में हरी मिर्ची भी डाल देंगे हम एमे और प्याज भी डाल देंगे। ये अच्छे से पका लेंगे चलाता हुआ प्याज और हरी मिर्ची हम। ये पिंक कलर की हो जाए हमारी हरी मिर्ची प्याज, फिर अदरक और लहसुन का कद्दूकस हमने दोच के रखी थी वह डाल देंगे। आप चाहे तो Ginger Garlic का पेस्ट भी डाल दीजिए में, वह भी अच्छी लगेगी। और बस ये पका जाए हमारा पिंक कलर तक, फिर हम इनमें हरी मटर ऐड कर देंगे। हरी मटर आप अपने हिसाब से ले लीजिए, कम ज़्यादा कर लीजिए इनमें। हमारी ये छः सात जना को खाना बनेगा रोटी और कल ये हमने ये सब्जी बनाई। अभी को चला लेंगे हम और इसको ध्यान से पकाना है क्योंकि ये पके जब उछटे हमारा ऊपर तो इसको ध्यान से पका जो एक बार अच्छे से मिला देंगे हम मटर को और प्याज लहसुन को सारा को। फिर हम इसको ढककर पकाएंगे। और बस चल गई हमने इसको चला लिए। ढककर पकाना कर इनसे ये उछटेगी नहीं हमारा ऊपर, तो ढककर ज़रूर पका जो। और दो तीन मिनट पका के हमने इसको निकाल के देखी तो ये अच्छे से पक गई है, यानी फिफ्टी परसेंट पक गई। तो अभी हम इनमें चला लेमा और फिर आलू ऐड करेंगा। आलू भी हमको एमे ही पकानो। अगर हमारा तरीका से हमारी ट्रिक से बनाएगा नहीं तो एकदम ढाबा स्टाइल में घर जैस घर में बन जाएगी हमारी आलू मटर की सब्जी। और यह सब्जी खाने का बाद में तुम पनीर खाना भूल जाओगा, पनीर मटर इतनी टेस्टी बनेगी। आलू भी हमने मिक्स कर लिया है, तो अब हम इनमें ढककर पका लेंगे आलू भी तीन मिनट। तो हमने ढककर आलू को भी पका लिया तीन मिनट और देखो कितना अच्छा हमारा आलू भी गोल्डन कलर में आने लग गया है। तो बस अब इनमें हम स्वाद अनुसार नमक मिला लेंगे। अपना स्वाद के अनुसार नमक मिला जो, मैं हमारा स्वाद के अनुसार मिलाती हूँ। और नमक मिलाने के बाद में हम और भी सूखा मिलाएंगे मसाला, लेकिन पहले हम नमक को हिलाता चलाता अच्छे से मिक्स कर लेमा ताकि टेस्ट हमारो एक जैसो आए। तो अब हम इनमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, तो तुम तुम्हारा टेस्ट का अकॉर्डिंग लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर जो। मैं दो टीस्पून छोटी चम्मच से ऐड कर रही हूँ, हमारे घर तीखो खाए। थोड़ा सा धनिया पाउडर है एक चम्मच का करीब, और इनमें हल्दी पाउडर है आधी टी छोटी चम्मच, मतलब अपना टेस्ट का अकॉर्डिंग सारा मसाला ऐड कर लीजिए इनमें। और गरम मसाला है एक छोटी चम्मच।
और भी जो सूखा मसाला तुमको पसंद हो इनमें डाल लीजो, लेकिन हम कई थोड़ा सा इनमें आमचूर पाउडर और डालेंगे। ये थोड़ा सा आमचूर पाउडर डालने के बाद में हम एक मिक्स कर लेंगे। आमचूर से नहीं को गजब को टेस्ट आएगो और खुशबू भी बहुत लाजवाब की आएगी। अब हम सूखा मसाला को आलू मटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा आलू मटर पकेल है तो हमको इतना ही पकाना है, ये सूखा मसालो कच्चो नहीं रहे बस। और देखो अभी से कितनी अच्छी दिख रही है, गजब की, है नहीं। ऐसा मन करे ऐसा ही खा लो इनको पे, लेकिन मैं सब्जी बना रही हूँ तो मैं कई करूँगी। अब मैंने दो टमाटर काट के रखा था, वेट कर दूँ मसाला पकाने के बाद में चलाता हुआ, और मसाला का साथ ये आलू भी हमारा अच्छे से पक, टमाटर भी पक जाए, आलू भी पक जाए, मटर भी पक जाए। तो बस हमने मिक्स कर लिया है। अब इसको हम दो तीन मिनट ढककर पका लेंगे ताकि आलू आलू मटर टमाटर सब मसाला में मिक्स हो जाए। अब दो तीन मिनट बाद हम देखेंगे तो हमारा मसाला गरम आराम से उठाना और ये मसाला हम अच्छे से हमारा सब्जी में मिक्स हो गया मटर आलू टमाटर में। तो बस अब हम इसको चला लेंगे फ्रेंड्स। और ऐसी अगर फरकी सब्जी खाना हो तो बस इसमें पानी मत डाल दो, तुम ऐसे ही खा लीजिए। लेकिन हम ग्रेवी वाली ढाबा स्टाइल में बना रहे हैं तो इसमें एक कप का करीब हम ग्रेवी के अनुसार पानी ऐड कर देंगे। तो मैं एक कप डाल रही हूँ, तुम्हारे हिसाब से कि ग्रेवी रख दो। और अब हम मैं इसको पकाऊंगी कहना से मिक्स करने के बाद में तीन चार मिनट, क्योंकि यह सब्जी ग्रेवी वाली बन रही है और एकदम ढाबा स्टाइल में फटाफट से। और देखो अभी को मैं पका लूँगी तीन चार मिनट। दोस्तों हमारी यह वीडियो कैसी लग रही है मेरे को कमेंट करके ज़रूर बता दो, और चैनल पर नया हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए। ढक के भी मैंने तीन चार मिनट पका ली है यह सब्जी आलू मटर की। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है और खुशबू तो पूरा घर में महक रही, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। चला लूँ और देखो कितनी अच्छी हो गई है। अब कई करेंगे हम थोड़ा थोड़ा ही में आलू का गुल्ला है नहीं जो मेस देंगे ताकि यह एकदम थिकनिक वाली ग्रेवी लगे, ऐसी पानी पानी वाली ग्रेवी नहीं आए, एक थिकनिक आ जाए ग्रेवी में। और जब हम रोटी चावल से खामा तो हमारा मुंह में इनको सबको स्वाद जाए आलू मटर टमाटर को। तो बस हमने मेस लिया है। और अब हम इनमें हरी धनिया ऐड कर देंगे, जो हरी धनिया या सब्जी की जान है। तो मैं तो गन सारी डालूंगी, तुम तुम्हारे हिसाब से डाल लीजिए।
और अब देखो हमारी सब्जी की थिकनिक कितनी अच्छी है, ग्रेवी कितनी अच्छी है, है नहीं। अब बस हो गई हमारी सब्जी तैयार। तो मैं तो चली निकाल लूँ को अगल बर्तन में। तो हम चलो भैया, बहुत ही स्पेशल और आलू मटर सर्दी वाले हमारे ढाबा स्टाइल में बनकर तैयार हो गए दोस्तों। और यह पूरी पराठा, रोटी, चपाती, चावल, थुली तुम कई का साथ खा जो तो बहुत टेस्टी लगे फ्रेंड्स। एक बार हमारा तरीका से तुम बनाकर ज़रूर देख जो, तुम्हारा पूरा परिवार को ये सब्जी बहुत पसंद आएगी। और देखिए मैंने निकाल ली अगल और ये कितना अच्छा लुक आया है और पूरा घर में की खुशबू महक रही है। तो आई आज की यह रेसिपी तुमको हमारी कैसी लगी दोस्तों, मेरे को कमेंट ज़रूर कर जो। और अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर का साथ मेरे को कमेंट करके और चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मुझे तुम्हारा सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है और हम जैसे विकलांग लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो एंड तक देखना और सब्सक्राइब तो ज़रूर करना। और ऐसी रेसिपी गांव देहाती तरीका से देखने के लिए मेरे को सपोर्ट ज़रूर करियो दोस्तों। मिलती हूँ अगला वीडियो में। जय राम जी की।